नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका यूट्यूब चैनल Asclepiusayurveda में। दोस्तों आज के सेशन में हम स्वागत बात करेंगे AWPL के Giloy से बनी Giloy juice एवं Giloy capsule प्रोडक्ट के बारे में। तो आइए दोस्तों देखते हैं इस सेशन में Giloy से संबंधित हम सबसे पहले हम बात करेंगे Giloy क्या है। हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि Giloy जो पौधा है वो होता क्या है। इसके बाद हम जानेंगे AWPL company के द्वारा बनाया गया Giloy juice और Giloy capsule क्या है। Giloy juice और capsule को इस्तेमाल करने के बाद उससे क्या बेनिफिट्स होते हैं इसके बारे में जानेंगे। और Giloy को कैसे इस्तेमाल करना है, AWPL के Giloy को कैसे इस्तेमाल करना है इसके बारे में जानेंगे। और इस्तेमाल करते समय हमें क्या-क्या सावधानियां और क्या-क्या परहेज बरतने हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा और हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Giloy क्या है। तो दोस्तों Giloy एक लता वाला पौधा है। लता जो कि किसी भी पेड़ या पौधे पर आपको लतर के रूप में दिखाई देगा। ये अधिकांशतः हमारे घरों के आसपास पेड़ों और झाड़ियों पर लतर के रूप में दिखाई देता है। इसकी पत्तियां पान के पत्ते के समान होती हैं। Giloy को गुड़ची के नाम से भी जाना जाता है। Giloy के अद्भुत औषधीय गुणों के कारण इसे आयुर्वेद में अमृत के समान माना गया है, इसीलिए Giloy को आयुर्वेद में अमृता भी कहा जाता है। Giloy ka vaigyanik naam टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया है। Giloy का स्वाद कड़वा होता है तथा तासीर इसकी गर्म होती है। इसके पत्ते एवं तने दोनों में ही औषधीय गुण पाए जाते हैं। इन दोनों से ही इसके सत को निकालकर बहुत सारे आयुर्वेदिक उत्पाद बनाए जाते हैं। आगे हम देखते हैं AWPL company के द्वारा बनाया हुआ Giloy juice और Giloy capsule ये क्या है। AWPL का Giloy एक जूस और capsule फॉर्मेट में बना आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है जिसे AWPL Asclepius wellness private limited company के द्वारा बनाया गया है। ये पोषक तत्वों से भरपूर, हाई एंटीऑक्सीडेंट तथा एंटी एजिंग है। शरीर को अंदर से क्लीन कर रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी ये बढ़ाता है। इसके बाद हम देखते हैं Giloy juice एवं capsule प्रोडक्ट से क्या फायदा होता है। इसको इस्तेमाल जब हम करते हैं तो हमें क्या-क्या प्रॉफिट्स होते हैं इनके बारे में हम जानेंगे बारी-बारी। देखते हैं स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, बालों तथा त्वचा को ये सही रखता है, चेहरे की झाइयों और झुर्रियों को खत्म कर उम्र की शाइन को भी रिड्यूस करता है। ये एंटी एजिंग प्रोडक्ट है। कीटाणुओं को नष्ट कर कोशिकाओं को नुकसान होने से बचाता है, शुगर को नियंत्रित करता है, श्वसन संबंधी बीमारियां और मानसिक बीमारियों में इसका इस्तेमाल होता है। पाचन क्रिया हो या आंखों की रोशनी से रिलेटेड हो या गठिया संबंधी बीमारियां हो, इसमें एक काफ़ी उपयोगी प्रोडक्ट माना गया है।
इसके बाद हम बात करते हैं Giloy juice और capsule को इस्तेमाल करते समय हमें क्या-क्या सावधानियां हैं बरतनी है और इसको कैसे इस्तेमाल करना है। कैप्सूल है तो उसको कैसे यूज करना है और जूस है तो उसका इस्तेमाल कैसे करना है, कितनी मात्रा लेनी है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम जानकारी लेंगे। AWPL giloy को ओपन करने के बाद चाहे वो कैप्सूल का बोतल हो या उसके जूस का बोतल हो, उसको 30 दिनों में ही इस्तेमाल कर लेना है। AWPL giloy juice product हो तो उससे 15 से 20 ml दिन में दो बार इस्तेमाल करना है। 15 से 20 ml की मात्रा हमें इस्तेमाल करनी है। और यदि ये कैप्सूल फॉर्मेट में है तो एक से लेकर दो कैप्सूल दिन में दो बार इस्तेमाल करना है। AWPL giloy को ठंडे और सूखे स्थान पर रखना है। इसके अलावा डायरेक्ट सूर्य के प्रकाश से इसे बचा के रखना है।
तो दोस्तों, आज के सेशन में हमने कवर किया Giloy क्या है, AWPL giloy juice एवं capsule क्या है, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, इसे कैसे इस्तेमाल करना है, इस्तेमाल करते समय क्या-क्या सावधानियां और क्या परहेज है। तो दोस्तों I hope आपको Giloy से संबंधित जानकारी अच्छी लगी हो। तो दोस्तों इसी तरह की जानकारी के लिए चैनल को please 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 like subscribe करना ना भूलें और शेयर भी करें, ताकि मैं आपको इसी तरह के छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से जानकारी देता रहूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।